हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में जिसका नाम है what you want. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ ration card का status aadhaar card से कैसे चेक करना है उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो रेड कलर का आपके वीडियो के नीचे बटन दिखाई दे रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों, मेरे चैनल पर आपको ढेर सारी वीडियोस ration card के रिलेटेड मिल जाएंगी, तो आप अपनी information के हिसाब से उन वीडियोस को चेक कर सकते हैं। मैंने स्टेट वाइज वीडियो बनाई है, अगर आप दिल्ली, बिहार, यूपी, झारखंड कहीं से भी बिलोंग करते हैं तो पर्टिकुलर उस राज्य के हिसाब से मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, आप वो भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं डिटेल information देने वाला हूँ पंजाब ration card के बारे में, क्योंकि पंजाब में जो ration card है वो आधार बेस्ड है, इसीलिए मैं आधार के साथ इसको चेक कर सकता हूँ। तो इस टॉपिक के ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई है, लेकिन आज की वीडियो थोड़ी डिटेल में मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपने ration card डिटेल लिखकर गूगल पे सर्च करना है, जो पहला लिंक आएगा उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप पंजाब सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। तो इसके बारे में मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले अपना जो ration card का status है वो aadhar card से कैसे चेक करेंगे, उसके लिए आपको यहाँ पर ration card search with Aadhaar की एक ऑप्शन मिल जाएगी ट्रांसपेरेंसी पोर्टल के ऊपर। तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और इसके बाद ओके का एक आइकन आएगा, उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप अलग वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपसे कैप्चा पूछा जाएगा, तो चलिए यहाँ पर जो कैप्चा है वो हम फिल कर देते हैं। फिल करने के बाद वेरीफाई के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपसे आपका aadhaar number पूछा जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना aadhar card का जो नंबर है वो एंटर कर देता हूँ। aadhar card का नंबर एंटर करने के बाद आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक प्रोसेसिंग होने लग जाएगी। उसके बाद व्यू रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो अगर आपका नाम, आपका आधार का नंबर आपके ration card के साथ अटैच होगा तो इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जिसमें आपके ration card के साथ जुड़ी हुई सारी information आपको मिल जाएगी। लेकिन आप अगर डिटेल में information लेना चाहते हैं तो आप अपने ration card का ये वाला नंबर जो है इसको कॉपी करेंगे और बैक आ जाएंगे उसी वेबसाइट पर जिस वेबसाइट से हम इस वेबसाइट के ऊपर आए थे। तो चलिए हम इसको बैक कर लेते हैं। तो यहाँ पर बैक करने के बाद हम उसी पोर्टल पे दोबारा आ गए हैं। तो यहाँ पर आपको उसी रो में एक ऑप्शन और मिलेगी जहाँ पर ration card search with ration card number. अब हमारे पास ration card का नंबर है तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो चलिए इसके बाद दोबारा से हम यहाँ पर कैप्चा फिल करेंगे और फिर वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा रिपोर्ट्स वाले सेक्शन में। तो यहाँ पर आपने अपना जो ration card का नंबर है वो पेस्ट कर देना है या टाइप कर देना है और उसके बाद व्यू रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। यहाँ पर हो सकता है आपके कंप्यूटर में जल्दी ओपन हो जाए, लेकिन मेरा जो नेट स्लो है या ये वेबसाइट स्लो है इसका मुझे रीज़न नहीं मालूम है। तो थोड़ी देर आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा, उसके लिए सॉरी दोस्तों, क्योंकि मैं लाइव बता रहा हूँ आपको, तो इसलिए मैं इसको कट नहीं करूँगा इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ration card का नंबर डालने के बाद मेरे सामने जो मेरी ration card की डिटेल्ड information है कि कितने लोगों का नाम, मेरी फैमिली मेम्बर्स का जो नाम है वो मेरे ration card के साथ जुड़ा हुआ है, वो मैं यहाँ से चेक कर सकता हूँ। क्योंकि कई बार होता है कि हमें नहीं पता होता कि हमारी फैमिली में कितने लोगों का जो नाम है वो ration card के साथ जुड़ा हुआ है। तो इसको आप पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने पीडीएफ में सेव किया, ये पीडीएफ में सेव हो चुका है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और चाहूँ तो इसका प्रिंट आउट लेकर रख सकता हूँ, क्योंकि फ्यूचर में इसकी ज़रूरत पड़ सकती है, तो इसका मैं प्रिंट आउट भी ले सकता हूँ। यहाँ पर प्रिंट की एक ऑप्शन दिखाई देगी, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसके साथ ही मैं इसका प्रिंट आउट जो है वो ले ले रहा हूँ। तो दोस्तों आप भी चाहें तो अपने ration card का status इसी तरह से डिटेल में चेक कर सकते हैं और उम्मीद करता हूँ ये जो छोटी सी information थी आप सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए।